नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh। मैं हूं आपके साथ Sapna Pandey. आइए डालते हैं एक नजर उत्तराखंड uttarPradesh की खबरों पर। अंकिता मर्डर केस में तीनों आरोपियों पर एडीजे कोर्ट में तय हुआ आरोप, प्रदर्शन कर रहे कांग्रेसी हुए गिरफ्तार। उत्तराखंड के बहुचर्चित अंकिता हत्याकांड मामले में आज यानी शनिवार को कोटद्वार एडीजे कोर्ट में तीनों आरोपियों की पेशी हुई। इस दौरान कोर्ट में तीनों आरोपियों पर आरोप तय कर दिए गए। वहीं तीनों ने अपने ऊपर लगे आरोपों को स्वीकार नहीं किया और कोर्ट ट्रायल की प्रार्थना की, जिसके बाद कोर्ट ने मामले में अगली सुनवाई के लिए 28 मार्च की तिथि तय की है। साथ ही अंकित और पुलकित की जमानत प्रार्थना पत्र की याचिका भी कोर्ट ने खारिज कर दी। तो वहीं जैसे ही पुलिस आरोपियों को लेकर पहुंची तो कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने नारेबाजी शुरू कर दी। उन्हें रोका गया तो कार्यकर्ताओं की पुलिस से झड़प शुरू हो गई, जिसके बाद पुलिस ने कोर्ट से सामने प्रदर्शन कर रहे कांग्रेसी कार्यकर्ताओं को जबरन गिरफ्तार कर लिया है। बद्रीनाथ केदारनाथ समेत ऊंची चोटियों पर भारी बर्फबारी, सफेद चादर में लिपटी वादियां। उत्तराखंड में बर्फबारी के येलो अलर्ट के बीच मौसम बिगड़ा और बद्री केदार, हेमकुंड साहिब समेत ऊंचाई वाले क्षेत्रों में बर्फबारी हुई, जबकि निचले क्षेत्रों में भारी बारिश हुई है। मौसम में आए बदलाव से फिर ठंड लौट आई है। वहीं केदारनाथ में रुक रुक कर बर्फबारी होने से यहां 4 इंच नई बर्फ जम गई है। जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अधिशासी अभियंता प्रवीण कर्णपाल ने बताया है कि केदारनाथ पैदल मार्ग पर रामबाड़ा से केदारनाथ तक बर्फ हटाने का काम पूरा हो चुका है। अब केदारपुरी में बर्फ हटाई जानी है, लेकिन यहां फिर बर्फबारी शुरू हो गई है। मौसम ने साथ दिया तो इस महीने के आखिरी तक सभी जरूरी कार्य पूरे कर लिए जाएंगे। शक्ति नहर के किनारे से अतिक्रमण हटाने को यूजेवीएन ने दिया नोटिस, कब्जाधारियों में हड़कंप की स्थिति। देहरादून के विकास नगर में शक्ति नहर किनारे अतिक्रमण और अवैध कब्जों को हटाने की जल विद्युत निगम ने तैयारी पूरी कर ली है। जल विद्युत निगम ने शनिवार यानी आज नोटिस जारी कर 24 घंटे के अंदर कब्जे हटाने के आदेश जारी किए हैं। नोटिस मिलने के बाद कब्जाधारियों में हड़कंप की स्थिति है। वहीं कब्जा हटाने के दौरान सुरक्षा की दृष्टि से शक्ति नहर को भी बंद करने के आदेश जारी कर दिए गए हैं। वहीं प्रशासन से जेल पुलिस की व्यवस्था कराने की मांग की गई है। रुद्रपुर में कबाड़ की दुकान में लगी भीषण आग, साथ में बनी झोपड़ियां भी जली, कई वाहन भी आए चपेट में। उत्तराखंड के रुद्रपुर की किच्छा रोड पर शनिवार तड़के एक कबाड़ की दुकान में भीषण आग लग गई। इस दौरान पास में बनी झोपड़ियां और कई वाहन भी आग की चपेट में आ गए। आग इतनी विकराल थी कि सब कुछ जलकर राख हो गया। सूचना मिलते ही पुलिस और दमकल कर्मी की 3 वाहनों के साथ मौके पर पहुंचे। करीब 1.5 घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। बुलेटिन में आज के लिए बस इतना ही। उत्तराखंड uttarPradesh की सभी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh।